हेलो क्लास, कक्षा बारहवीं में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे HALOALKANES के रासायनिक गुण। HALOALKANES क्या होता है इसके बारे में हमने पढ़ा है। HALOALKANES जो होता है हैलोजन और एल्किल समूह से जुड़ करके बनता है। जैसे कि HALOALKANES है आपका सी एक्स, यहाँ पे एक बॉन्ड जुड़ा रहता है। तो यहाँ पे सी का मतलब है आ, कोई भी कार्बन ग्रुप, जैसे कि एल्केन ग्रुप। अगर एल्केन में से एक हाइड्रोजन को हटाएँगे किसके द्वारा, इस हैलोजन के द्वारा, या फिर जब एल्केन में से एक हाइड्रोजन का प्रतिस्थापन हैलोजन द्वारा होता है तब HALOALKANES बनता है। जैसे कि आपका सी एच फोर है, ठीक, ये इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, पर में एक हाइड्रोजन इधर और इधर। मान लेते हैं इस हाइड्रोजन का जो प्रतिस्थापन है किसके द्वारा हो रहा है, हैलोजन के द्वारा। ये हैलोजन है, हैलोजन की जगह में आप लोग chlorine, fluorine, chlorine, bromine, iodine ये सभी रख सकते हो, है ना। तो इस हैलोजन का, इस हाइड्रोजन का प्रतिस्थापन इस हैलोजन के द्वारा हो रहा है। तो अब ये क्या हो जाएगा आपका, इसके जगह में क्या आ जाएगा, हैलोजन आ जाएगा। तो ये हो गया आपका HALOALKANES। जब एल्केन ग्रुप में हाइड्रोजन का प्रतिस्थापन हैलोजन ग्रुप द्वारा होता है तो वहाँ पे क्या होता है, HALOALKANE आपका बनता है, ठीक। तो इस HALOALKANES के कुछ रासायनिक अभिक्रियाएं होती हैं, जिसमें पहला है आपका नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं, दूसरा है विलोपन अभिक्रियाएं, तीसरा है धातु के साथ अभिक्रिया और चौथा है अपचयन। नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया के बारे में हम लोग इससे पहले पढ़ चुके हैं। आज हम लोग देखेंगे विलोपन अभिक्रिया, धातु के साथ अभिक्रिया और अपचयन अभिक्रिया। तो चलिए देखते हैं विलोपन अभिक्रिया। विलोपन अभिक्रिया या फिर विहैलोजनीकरण अभिक्रिया, जब किसी एक ही अणु से दो परमाणु या समूह निकल जाते हैं, जब किसी एक ही अणु से दो परमाणु या समूह निकल जाते हैं तब ऐसी अभिक्रिया को विलोपन अभिक्रिया कहते हैं। यह अभिक्रिया प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक एल्किल हैलाइड द्वारा दी जाती है। जब एल्किल हैलाइड को पोटेशियम, ये है जब एल्किल हैलाइड को पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के एल्कोहल में बने विलयन के साथ गर्म किया जाता है तब इसमें हाइड्रोजन हैलाइड का एक अणु निकल जाता है और एल्किन बनता है। चूँकि इस अभिक्रिया में हाइड्रोजन हैलाइड का विलोपन होता है इसलिए इस अभिक्रिया को विहैलोजनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। उदाहरण से इसको समझते हैं।
यहाँ पे है आपका alkyl halide C H three C H two C L. जब HALOALKANES को पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के एल्कोहल में बने विलयन के साथ क्या करते हैं, गर्म करते हैं, तो यहाँ पे क्या होता है, हाइड्रोजन और हैलाइड, एक हाइड्रोजन हैलाइड का क्या होता है, प्रतिस्थापन हो जाता है। मतलब से मतलब यहाँ से एक हाइड्रोजन निकलेगा और यहाँ से एक हैलाइड निकलेगा, हाइड्रोजन हैलाइड। जैसे कि तो चलो यहाँ पे हाइड्रोजन निकल रहा है तो क्या बचेगा यहाँ पे, सी एच टू, और यहाँ से क्लोरीन निकल जाएगा, मतलब हैलोजन ग्रुप निकल जाएगा, तब क्या बचेगा, यहाँ पे सी एच टू बचेगा। देखो ये हो गया। अब एक कार्बन की संयोजकता कितनी होती है, चार होती है, तो यहाँ पे तो दो संयोजकता वो पूरी कर चुका है, और कितना, और कितना पूरा करना है, और दो करना है, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका डबल वन प्लस यहाँ पे क्या निकला है, यहाँ से एच सी एल, यहाँ से हाइड्रोजन और यहाँ से ये, तो यहाँ से एच सी एल निकला है और यहाँ पे क्या बचा है आपका के ओ एच, है ना। तो क्या हो जाएगा, ये एच सी एल जो है इस ओ एच का प्रतिस्थापन करेगा, या फिर ये एच सी एल जो है के ओ एच में से सी एल जो है के के साथ जा कर के जुड़ेगा और हाइड्रोजन जो है ओ एच के साथ जा कर के जुड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पे यहाँ से एच सी एल निकला है और यहाँ पे क्या बचा है के ओ एच, तो ये सी एल जो है इस के के साथ जा कर के जुड़ेगा और ये एच जो है इस ओ एच से जा कर के जुड़ेगा। तो अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, K C L plus H two O, ठीक। विलोपन अभिक्रिया क्या होती है, जब एल्किल हैलाइड को पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के एल्कोहल में बने विलयन के साथ गर्म करते हैं तो वहाँ पे हाइड्रोजन हैलाइड के एक अणु का विलोपन हो जाता है और यहाँ पे एल्कीन प्राप्त होता है। इस विलोपन अभिक्रिया को बीटा विलोपन या वन टू विलोपन भी कहते हैं। क्यों कहते हैं इसको देखते हैं। जैसे कि सी एच थ्री हो गया, C H C L C H three और क्या है के ओ एच, उसके बाद हीट करेंगे, मतलब ये यही अभिक्रिया है। उसके बाद क्या हो जाएगा, यहाँ से हाइड्रोजन यहाँ से क्लोरीन निकल जाएगा, तो C H three C H और सी एच टू।
के सी एल और बचा एच टू ओ ठीक तो यहाँ पे ये बताया जा रहा है, यहाँ पे जिस कार्बन से आपका हेलोजन ग्रुप जुड़ा रहता है वो है अल्फ़ा कार्बन और इस अल्फ़ा कार्बन से जुड़े हुए अन्य कार्बन क्या कहलाएँगे? ये इस अल्फ़ा कार्बन से जुड़ा है ये वाला कार्बन और इसी अल्फ़ा कार्बन से ये वाला कार्बन जुड़ा है तो ये दोनों आपके बीटा कार्बन कहलाएँगे। तो हम लोग विलोपन अभिक्रिया को बीटा विलोपन या वन टू विलोपन अभिक्रिया भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो विलोपन की प्रक्रिया है वो बीटा कार्बन से होती है, साथ में अल्फ़ा कार्बन से ये जो हैलोजन है वो भी निकलता है, लेकिन यहाँ पे बीटा कार्बन से क्या निकलता है, हाइड्रोजन निकलता है, तो इस कारण इसे बीटा विलोपन अभिक्रिया कहते हैं या फिर वन टू वन टू विलोपन भी कहते हैं। ये हो गया वन और ये हो गया टू, दोनों से निकलता है, यहाँ से हैलोजन निकलता है, यहाँ से हाइड्रोजन, तो इसे वन टू विलोपन या बीटा विलोपन अभिक्रिया कहते हैं। ठीक, तो पहला हो गया नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन, दूसरा हो गया विलोपन अभिक्रिया, तीसरा देखते हैं धातु के साथ अभिक्रिया और चौथा देखते हैं अपचयन को। धातु से अभिक्रिया को देखें तो क्या है, धातु से अभिक्रिया फ्रैंकलैंड अभिक्रिया, पहली अभिक्रिया का नाम है फ्रैंकलैंड, दूसरी है वुटर्ज और तीसरी कार्बोधात्विक यौगिक का निर्माण। इसमें से जो इम्पोर्टेंट है वो आपका है फ्रैंकलैंड, फ्रैंकलैंड अभिक्रिया। धातु से अभिक्रिया में अभिक्रिया है फ्रैंकलैंड अभिक्रिया। यह अभिक्रिया वुटर्ज अभिक्रिया के समान है। इसमें एल्किल हैलाइड को देखो, ये एल्किल है और ये क्या है, हैलोजन ग्रुप है, तो एल्किल हैलाइड को इसमें क्या करते हैं, एल्किल हैलाइड को जिंक धातु के साथ गर्म करने पर एल्केन बनता है। यहाँ पे ये एल्किल हैलाइड, ये भी एल्किल हैलाइड है। एल्किल हैलाइड को जिंक धातु से क्या कर रहे हैं, गर्म कर रहे हैं, जिससे क्या बन रहा है, यहाँ से जिंक निकल जा रहा है और यहाँ पे जो हैलोजन ग्रुप है वो निकल जा रहे हैं। तो यहाँ पे बचा आपका, यहाँ पे आर, यहाँ पे आर, ये दोनों क्या है, एल्केन ग्रुप हैं, तो ये आपके बचे हुए हैं, बाकी सब क्या हो गए हैं, निकल गए हैं। फ्रैंकलैंड अभिक्रिया क्या होती है, यह अभिक्रिया वुटर्ज अभिक्रिया के समान है। इसमें एल्किल हैलाइड को जिंक धातु के साथ गर्म करने पर, एल्किल हैलाइड को जिंक धातु के साथ गर्म करने पर क्या बनता है, एल्केन बनता है। जैसे कि फ्रैंकलैंड अभिक्रिया को देखें तो यहाँ पे मान लेते हैं आपका सी एच फोर है, सी एच फोर, उसमें से एक हाइड्रोजन की जगह में क्या आके जुड़ा है आपका, हैलोजन ग्रुप। तो यहाँ पे जैसे कि सी एच फोर ना लेकर के हम लोग क्या लेंगे, C H three C L. उसके बाद किसके साथ अभिक्रिया करानी है, जिंक के साथ। फिर C H three C L लेंगे। इसको इधर लिखते हैं जिससे क्या हो, निकालने में आसानी हो। C L C H three, यहाँ से हमें इन तीनों को क्या करना है, निकालना है, इसलिए मैंने सी एल को इधर लिखा है और सी एच थ्री को इधर। ठीक, किसकी उपस्थिति में अभिक्रिया होगी? शुष्क ईथर की उपस्थिति में। तो शुष्क ईथर की उपस्थिति में यह अभिक्रिया होती है ना। यहाँ पे जो आपका एल्किल हैलाइड है, इसमें एल्किल हैलाइड की अभिक्रिया जिंक के साथ करवा रहे हैं, तो यहाँ से जो हैलोजन ग्रुप है वो जिंक के साथ निकल जाएगा। अब बचेगा क्या, यहाँ पे एल्केन बचेगा, जैसे कि सी एच थ्री बचा, सी एच थ्री बचा, सी, तो इसको अगर मिला करके लिखेंगे तो ये हो जाएगा सी टू एच सिक्स, जो हमें पता है आपका क्या है, एथेन है। अब यहाँ पे जो बचा है उसको लिखते हैं, तो क्या बचा है, जिंक और सी एल टू। ठीक है, क्या बचा है यहाँ पे, Z N C L two. ठीक, तो यह है आपकी फ्रैंकलैंड अभिक्रिया। जब एल्किल हैलाइड को जिंक धातु के साथ गर्म करते हैं शुष्क ईथर की उपस्थिति में, यहाँ पे हीट का वो रहेगा, शुष्क ईथर की उपस्थिति में जिंक के साथ गर्म करते हैं तो यहाँ पे क्या होता है, आपका एल्केन प्राप्त होता है। ठीक, यह है फ्रैंकलैंड अभिक्रिया। ठीक, देखो यहाँ पे धातु के साथ अभिक्रिया हो रहा है एल्किल हैलाइड का, तो इसलिए इसे धातु से अभिक्रिया कहेंगे, और साथ में जिंक धातु से करवा रहे हैं तो ये फ्रैंकलैंड अभिक्रिया के अंतर्गत आएगा। अब अगर मान लेते हैं जिंक के साथ ना करवा करके अगर सोडियम धातु के साथ एल्किल हैलाइड की अभिक्रिया करवाएं तो वो आपकी वुटर्ज अभिक्रिया कहलाएगी। तो देखते हैं वुटर्ज अभिक्रिया को। तो जब एल्किल हैलाइड को C H three C L, जब एल्किल हैलाइड को सोडियम धातु के साथ गर्म करते हैं, ठीक, कौन सी धातु के साथ, सोडियम धातु के साथ, इसके दो मोल ले रहे हैं। जब एल्किल हैलाइड को सोडियम धातु के साथ गर्म करते हैं तो वहाँ पे हमें क्या प्राप्त होता है, एल्केन प्राप्त होता है। देखो इसमें भी शुष्क ईथर की उपस्थिति में ही गर्म करेंगे ना, तो यहाँ पे देखिए C H three C L हो गया, टू एन ए हो गया। अब फिर से यहाँ पे इसके अकॉर्डिंग सी एल आ जाएगा और सी एच थ्री आ जाएगा, और यहाँ से आपका अलग होगा ये वाला पार्ट। अब बचा क्या है, हीट किए हैं किसकी उपस्थिति में, शुष्क ईथर की उपस्थिति में, है ना। तो यहाँ पे जो बचा है C H three, C H three से जुड़ा है। अब बचा है two N A C L two plus two N A C L, ये हो गया। तो वुटर्ज अभिक्रिया क्या है, जब एल्किल हैलाइड को सोडियम धातु के साथ शुष्क ईथर की उपस्थिति में गर्म करते हैं तो क्या प्राप्त होता है, एल्केन प्राप्त होता है। ठीक है, यह है आपकी वुटर्ज अभिक्रिया। याद रखिएगा वुटर्ज अभिक्रिया में सोडियम से अभिक्रिया करवाते हैं, फ्रैंकलैंड अभिक्रिया में जिंक धातु से अभिक्रिया करवाते हैं।
धातुओं से अभिक्रिया में देख रहे थे, जिसमें फ्रैंकलेट हो गया, वुटर्ज अभिक्रिया हो गया। आगे देखेंगे ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक का बनना। तो जब एल्किल हैलाइड को, जब एल्किल हैलाइड को मैग्नीशियम चूर्ण के साथ शुष्क ईथर की उपस्थिति में, शुष्क ईथर की उपस्थिति में अभिक्रिया करवाते हैं, एल्किल हैलाइड को मैग्नीशियम चूर्ण के साथ शुष्क ईथर की उपस्थिति में अभिक्रिया करवाते हैं, तो यहाँ पे आपका एल्किल मैग्नीशियम हैलाइड प्राप्त होता है। एल्किल मैग्नीशियम हैलाइड जैसे कि C H three M G C L alkyl magnesium halide प्राप्त होता है, जो एक ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक है। जब एल्किल हैलाइड की अभिक्रिया मैग्नीशियम चूर्ण के साथ शुष्क ईथर की उपस्थिति में करवाते हैं, तब हमें एल्किल मैग्नीशियम हैलाइड प्राप्त होता है, जो एक क्या होता है, ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक होता है। ठीक, तो HALOALKANES के रासायनिक गुण में आपका हो गया नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन, विलोपन, धातु के साथ अभिक्रिया। अब लास्ट बचा है आपका अपचयन। आगे देखें अपचयन तो क्या है, एल्किल हैलाइड जिंक और अम्ल युग्म के द्वारा अपचयित होकर, एल्किल हैलाइड जिंक और अम्ल युग्म के द्वारा अपचयित होकर एल्केन बनाता है। ठीक है, तो यहाँ पे lithium A L H four है, जेड एन सी यू है, आर ओ एच है, N A plus R O H है, एच आई है, लाल फास्फोरस है, निकिल है, पैलेडियम है, प्लेटिनम है। इन सब चूर्ण की उपस्थिति में एच टू के द्वारा भी आर एक्स का अपचयन एल्केन में होता है। यहाँ पे लिखा है एल्किल हैलाइड जिंक और अम्ल युग्म के द्वारा अपचयित होकर एल्केन बनाता है। तो ये जो एल्किल हैलाइड है वो यहाँ पे जो जो लिखा है आपका, इन सब के द्वारा भी उसका एल्किल हैलाइड का अपचयन होता है और एल्केन बनता है। तो देखते हैं अपचयन में कौन-कौन सी अभिक्रिया है। यहाँ पे देखिए एल्किल हैलाइड का अपचयन हाइड्रोजन के द्वारा किया जा रहा है और एल्केन मतलब एथिन बनाया जा रहा है। C two H five C L plus two H है। तो यहाँ पे क्या हुआ है, इस क्लोरीन की जगह में आपका हाइड्रोजन आकर के जुड़ा है, है ना। मतलब यहाँ पे एक तरीके से एल्किल हैलाइड है उसका क्या किया जा रहा है, अपचयन किया जा रहा है, क्योंकि यहाँ पे अभिक्रिया किसकी, किसके साथ हो रही है, हाइड्रोजन के द्वारा। तो यहाँ पे क्या होगा आपका अपचयन। ठीक है, तो ये हो गया आपका एथिन बना है यहाँ पे, और जो बचा है यहाँ पे एक हाइड्रोजन बचा है और यहाँ से जो सी एल निकला है वो बचा है, तो ये दोनों मिल करके C L H C L बना लेंगे। उसी तरह से यहाँ पे सी टू एच फाइव मतलब जो एल्किल हैलाइड है उसका अपचयन हाइड्रोजन आयोडाइड के द्वारा किया जा रहा है।
और जो एल्किल हैलाइड है उसका अपचयन हाइड्रोजन अणु के द्वारा किया जा रहा है। तो ये सभी क्या है, आपके अपचयन के ही उदाहरण हैं। यहाँ पे किसकी उपस्थिति में, लाल फास्फोरस की उपस्थिति में, यहाँ पे किसकी उपस्थिति में, निकिल की उपस्थिति में की जा रही है, है ना। अब अपचयन की अन्य अभिक्रिया को देखें हम लोग, तो पहली है आपकी फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया। अपचयन की अभिक्रिया में पहली अभिक्रिया है फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया। एल्किल हैलाइड, एल्किल हैलाइड निर्जल A L C L three की उपस्थिति में बेंजीन से क्रिया करके एल्किल बेंजीन बनाते हैं। यह क्रिया एल्किलीकरण कहलाती है। एल्किल हैलाइड निर्जल A L C L three की उपस्थिति में किससे, बेंजीन से अभिक्रिया करके एल्किल, एल्किल बेंजीन बनाती है, एल्किल बेंजीन बनाती है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, एल्किलीकरण अभिक्रिया कहते हैं या फिर एल्किलीकरण कहते हैं। मान लेते हैं यहाँ पे C H three C L की अभिक्रिया हम लोग बेंजीन से करवाएं तो यहाँ से आपका क्या निकलेगा, यहाँ से एक हाइड्रोजन जो जुड़ा है वो निकल जाएगा। एक सेकेंड, जो आपका बेंजीन होता है वो कैसे होता है, C H C H C H, उसके पश्चात सी एच सी एच और क्या होता है, सी एच, है ना, ये होता है। अब इसकी अभिक्रिया मान लेते हैं C H three C L से करवा रहे हैं A L C L three की उपस्थिति में, है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो आपका सी एच थ्री है वो इस हाइड्रोजन के स्थान पे जा कर के जुड़ेगा, इस हाइड्रोजन को हटा देगा और उसके जगह में आपका सी एच थ्री जा कर के क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे बचा आपका C, C H, C H, C H और हाइड्रोजन इधर आएगा, ऐसा रहता है एक्चुअल में ये, ठीक। यहाँ पे तो यहाँ पे इस हाइड्रोजन की जगह में क्या जा करके जुड़ा है, सी एच थ्री, तो ये ऐसा हो जाएगा सी एच थ्री। अब यहाँ से हाइड्रोजन निकला है और यहाँ पे क्या बचा है, सी एल, तो उससे अभिक्रिया करके एच सी एल बना लेगा, ठीक। तो इसको अगर हम लोग लिखना चाहें तो इसको हम लोग बेंजीन को कैसे शॉर्ट में ऐसे लिखते हैं, बेंजीन को इस तरीके से लिखते हैं। और यहाँ इसकी अभिक्रिया किससे करवा रहे हैं, C H three C L से, किसकी उपस्थिति में, A L C L three की उपस्थिति में। तो ये सी एच थ्री यहाँ से जो एक हाइड्रोजन जुड़ा था उसको हटा देगा और उसकी जगह में जा करके जुड़ जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, ये बेंजीन हो गया, यहाँ पे क्या आकर के जुड़ा है सी एच थ्री, यहाँ से हाइड्रोजन निकला है जो किससे अभिक्रिया कर किया है, सी एल से, तो ये हो जाएगी।
तो इस अभिक्रिया को हम लोग फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया कहते हैं तथा साथ में यहाँ पे जो अभिक्रिया होती है, यहाँ पे जो प्रोडक्ट बनता है उसको एल्किलीकरण भी कहते हैं। अब यहाँ पे स्पेसिफिक देखें, अगर C H three C L के साथ बेंजीन की अभिक्रिया करवा रहे हैं तो यहाँ पे आपका बना है मेथिल बेंजीन। क्या बना है? मेथिल बेंजीन, जिसको हम लोग टालुइन भी कहते हैं। यहाँ पे क्या बना है आपका? ये मेथिल हो गया। अब ये क्या हो गया? बेंजीन ग्रुप हो गया। तो क्या हो जाएगा? मेथिल बेंजीन। इसे और क्या कहेंगे? टालुइन। ठीक। आगे देखते हैं समावीकरण। अपचयन में एक और अभिक्रिया है आपकी, दूसरी अभिक्रिया जो इसे हम कहेंगे समावीकरण। जब HALOALKANES को पाँच सौ तिहत्तर केल्विन या निम्न ताप पर लुईस अम्ल जैसे निर्जल एल्युमिनियम क्लोराइड उत्प्रेरक की उपस्थिति में गर्म करते हैं तो इसके आणविक पुनर्विन्यास से समावी HALOALKANES प्राप्त होती है। इस अभिक्रिया को समावीकरण भी कहते हैं। जब HALOALKANES जब HALOALKANES ये है आपका, HALOALKANES को पाँच सौ तिहत्तर केल्विन ताप पर लुईस अम्ल जैसे निर्जल एल्युमिनियम क्लोराइड की उपस्थिति में गर्म करते हैं तो इसके आणविक क्या हो जाते हैं, पुनर्व्यवस्थित हो जाते हैं, ये रीअरेंजमेंट हो जाता है इनका। और, और क्या होता है, रीअरेंजमेंट होने के पश्चात इनके समावी HALOALKANES, समावी HALOALKANES यहाँ पे प्राप्त होते हैं। इसे हम लोग समावीकरण अभिक्रिया कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे हुआ क्या है, सी एच थ्री है और यहाँ पे क्या है, जो हाइड्रोजन है यहाँ से बीच से जो हाइड्रोजन है निकल के इस हाइड्रोजन पे जा करके जुड़ा हुआ है, ठीक। या फिर ये कहें इसका रीअरेंजमेंट इस तरीके से हुआ है, यहाँ पे सी एच थ्री है, उसके बाद यहाँ से हाइड्रोजन निकला और इस क्लोरीन की जगह में जा कर के जुड़ा, यहाँ से एक हाइड्रोजन निकला है और इस क्लोरीन को हटा करके उसकी जगह में जा कर के जुड़ गया है। अब यहाँ से जो क्लोरीन निकला है वो इस एक हाइड्रोजन की जगह में जा कर के जुड़ा है। जैसे कि सी एच थ्री का यहाँ पे सी एच थ्री आ गया, उसके बाद सी एच टू में से सी एच है, एक हाइड्रोजन कहाँ गया है, निकल गया है, निकल गया है और इस क्लोरीन की जगह में जा कर के जुड़ा है। तो क्या हो जाएगा, सी एच टू और यहाँ एक हाइड्रोजन है तो वो सी एच थ्री हो जाएगा, है ना। अब यहाँ से जो क्लोरीन निकला है वो इस एक हाइड्रोजन की जगह में जा कर के जुड़ गया, तो इस तरीके से रीअरेंजमेंट हो गया, ठीक है। जब HALOALKANES को <clears throat> निर्जल एल्युमिनियम क्लोराइड उत्प्रेरक की उपस्थिति में पाँच सौ तिहत्तर केल्विन ताप पर गर्म करते हैं तो यहाँ पे जो HALOALKANES होता है उसका रीअरेंजमेंट हो जाता है और समावी HALOALKANES हमें प्राप्त होते हैं। इस अभिक्रिया को समावीकरण अभिक्रिया कहते हैं।
यहाँ पे HALOALKANES के या फिर एल्किल हैलाइड के क्या है, उपयोग है। तो एल्किल हैलाइड का उपयोग एल्किली कारक के रूप में किया जाता है, संश्लेषक अभिकर्मकों के रूप में किया जाता है, अलग-अलग रिएजेंट बनाने में अभिकर्मक के रूप में इनका उपयोग किया जाता है, कार्बधात्विक यौगिक तथा टेट्राएथिल लेड बनाने में किया जाता है, निम्न सदस्य निश्चेतक के रूप में किया जाता है, विलायक के, के रूप में भी इसका प्रयोग किया जाता है, टेट्राफ्लोरोएथिलीन टेफ्लॉन बनाने में इसका उपयोग किया जाता है, पीवीसी प्लास्टिक बनाने में इसका उपयोग किया जाता है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन बनाने में जिसका उपयोग प्रशीतक के रूप में किया जाता है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन बनाने में जो एल्किल हैलाइड है उसका उपयोग किसके रूप में, प्रशीतक के रूप में, रेफ्रिजरेटर के रूप में किया जाता है। यह है आपके एल्किल हैलाइड के अनुप्रयोग।